हेलो दोस्तों, आज है 2 मार्च 2022 और 2 मार्च 2022 से जितने भी हरियाणा करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ पिछली हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन करेंगे और हर क्वेश्चन के बारे में इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़ेंगे विद haryana gk. और लास्ट में आपके लिए haryana gk का टेस्ट भी आप उसे भी देखकर जरूर देखें। और आप इस करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल को डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, उसे ज्वाइन करके वहां से भी ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा गतिशील भूजल संसाधन अनुमान रिपोर्ट 2020 के अनुसार राज्य में भूजल विकास स्तर कितने प्रतिशत है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 135% है। अब दोस्तों पढ़ लेते हैं, फिर आपको अच्छी तरह समझ में आएगा। हरियाणा सरकार ने गतिशील भूजल संसाधन अनुमान रिपोर्ट 2020 जारी की है। रिपोर्ट के अनुसार भूजल निकासी और भूजल उपलब्धता का अनुपात पूरे राज्य के भूजल विकास स्तर का 135% तक पहुंच गया है। केंद्रीय भूजल बोर्ड चंडीगढ़ और भूजल प्रकोष्ठ सिंचाई और जल संसाधन विभाग हरियाणा ने संयुक्त रूप से प्रदेश के 141 ब्लॉक का आकलन किया, जिनमें से पिचासी ब्लॉक अत्यधिक भूजल दोहन श्रेणी में है, जबकि 12 ब्लॉक गंभीर श्रेणी में है, 14 ब्लॉक अर्ध संवेदनशील श्रेणी में, जबकि 30 ब्लॉक सुरक्षित श्रेणी में रखे गए हैं। अब दोस्तों जिक्र हुआ था रिपोर्ट का, तो इससे मिलते जुलते कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। हाल ही के हाल ही में केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय द्वारा जारी की गई लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक या फिर नेशनल लॉजिस्टिक इंडेक्स 2021 में हरियाणा ने पूरे देश में दूसरा स्थान प्राप्त किया है। और हाल ही में नीति आयोग ने देश में बहुआयामी गरीबी सूचकांक जारी किया था, इसमें हरियाणा ने इक्कीसवां स्थान प्राप्त किया पूरे देश में। और इसके अनुसार हरियाणा में 12.28% आबादी गरीब है। और हाल ही में इंडिया स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 के अनुसार हरियाणा राज्य में वर्ष 2019 की तुलना में 2021 तक कुल मिलाकर एक पॉइंट जीरो चार स्क्वायर किलोमीटर वन क्षेत्र में बढ़ोतरी हुई है। क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा युवा विज्ञान रत्न पुरस्कार 2021 किसे मिला है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी कल्पना नागपाल को यह पुरस्कार मिला है। अब दोस्तों पढ़ लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने विज्ञान दिवस यानी कि 28 फरवरी को 11 वैज्ञानिकों को विज्ञान पुरस्कार से सम्मानित किया है। और हरियाणा में दोस्तों दो तरह के पुरस्कार दिए जाते हैं, हरियाणा युवा विज्ञान रत्न पुरस्कार जबकि एक है हरियाणा विज्ञान रत्न पुरस्कार। अब इनके बारे में पढ़ लेते हैं।
बात करते हैं हरियाणा युवा विज्ञान रत्न पुरस्कार की। 2019 के लिए ये मिला है दो को, डॉक्टर पूजा देवी तथा डॉक्टर राम जिवारी को, जबकि 2020 के लिए मिला है डॉक्टर पवन कुमार व सतीश खुराना को, और जबकि 2021 के लिए मिला है डॉक्टर कल्पना नागपाल को। और हरियाणा युवा विज्ञान रत्न पुरस्कार 40 वर्ष की आयु से नीचे के व्यक्तियों को दिया जाता है और इसके तहत एक लाख रुपए की इनाम राशि भी दी जाती है। अब दोस्तों हरियाणा विज्ञान रत्न पुरस्कार के बारे में पढ़ लेते हैं। 2019 के लिए मिला है प्रोफेसर नीरज जैन व प्रोफेसर मुकेश जैन को, जबकि 2020 के लिए मिला है डॉक्टर मोतीलाल मदान तथा डॉक्टर सुशीला मान को, और जबकि 2021 के लिए मिला है डॉक्टर चेतन प्रकाश कौशिक और डॉक्टर इलोरा सेन को। और दोस्तों पहली बार इन पुरस्कारों में महिलाओं को भी शामिल किया गया है और पहली बार दो महिलाओं को हरियाणा युवा पुरस्कार भी मिला है, भी आपको नोट कर लेना, ऊपर नाम पढ़ चुके हैं। और दोस्तों यह पुरस्कार 40 वर्ष के आयु से ऊपर के व्यक्तियों को दिया जाता है और इसके तहत 4 लाख रुपए की इनाम राशि दी जाती है। क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा के खिलाड़ी रवि दहिया ने विश्व रैंकिंग सीरीज में कौन सा पदक जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, स्वर्ण पदक या फिर गोल्ड मेडल जीता है। अब पढ़ लेते दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तुर्की के इस्तानबुल में फरवरी में हुई विश्व रैंकिंग सीरीज में पहलवान रवि दहिया ने स्वर्ण पदक या फिर गोल्ड मेडल जीता है, जबकि इसी प्रतियोगिता में हरियाणा के पहलवान दीपक पुनिया, अमन और पहलवान ज्ञानेंद्र ने कांस्य पदक जीता है। अब दोस्तों जिक्र हुआ था रवि दहिया का, तो इसके बारे में पढ़ लेते हैं। रवि दहिया सोनीपत के नाहरी गांव से बिलोंग करते हैं और सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक जीता था कुश्ती में, और 2021 में हुई पोलैंड ओपन चैंपियनशिप में भी रजत पदक जीत चुके हैं। और 2021 कजाकिस्तान के अल्माटे में हुई एशियाई चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता था। और जान लेते हैं, और हाल ही में पतंजलि योगपीठ के प्रमुख स्वामी बाबा रामदेव ने खिलाड़ी बजरंग पुनिया, रवि दहिया और दीपक कुमार को पतंजलि रुचि सोया का ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया है। और रवि दहिया को भीम अवार्ड भी मिला दोस्तों 2022 में, और मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड भी मिल चुका 2021 का। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा राज्य की भैंस रेशमा ने कितने किलो दूध देकर देश में सबसे ज्यादा दूध देने का नेशनल रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, 33 किलो 800 ग्राम दूध देकर ये रिकॉर्ड बनाया है। अब दोस्तों पढ़ लेते इसके बारे में। कैथल जिले के बुढ़ाखेड़ा के निवासी नरेश की भैंस रेशमा ने सबसे ज्यादा 33 किलो 800 ग्राम दूध देकर पूरे देश में सबसे ज्यादा दूध देने का नेशनल रिकॉर्ड बनाया है।
और नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड ने यह सर्टिफिकेट मालिक नरेश को भेजा है। अब दोस्तों जिक्र हुआ था भैंस का, तो इससे संबंधित हाल ही के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। और दोस्तों central institute for research on buffaloes, इसकी स्थापना हुई तीन सौ पिचासी में और हिसार जिले में स्थापित है। और हाल ही में राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल ने क्लोनिंग से भैंस के कटड़े विकसित किए थे। हाल ही में उनमें से एक का नाम रखा गया था गणतंत्र और जबकि दूसरे का नाम रखा गया था कर्णिका। और हरियाणा के हिसार के केंद्रीय भैंस अनुसंधान केंद्र ने देश में सबसे अधिक कटड़े के क्लोन बनाने में रिकॉर्ड बनाया था और हाल ही में इस संस्थान को सबसे अधिक क्लोन कटड़े बनाने पर इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड से भी नवाजा गया है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के किस खिलाड़ी ने ब्राजील में होने वाले डेफ ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, बलराम कादियान ने इसके लिए क्वालिफाई किया है। अब दोस्तों पढ़ लेते इसके बारे में। झज्जर जिले के गांव चिमनी के युवा खिलाड़ी बलराम कादियान ने ब्राजील में 1 मई से 15 मई तक होने वाले डेफ ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है और पहली बार इस स्पर्धा में हरियाणा से यह युवा खिलाड़ी देश का प्रतिनिधित्व करेगा। अब दोस्तों जिक्र हुआ था ओलंपिक का, तो हाल ही में टोक्यो ओलंपिक 2021 हुआ था। इसमें हरियाणा के तीन खिलाड़ियों ने व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा में तीन पदक जीते हैं। रवि दहिया ने कुश्ती में रजत पदक, बजरंग पुनिया ने कुश्ती में कांस्य पदक, जबकि नीरज चोपड़ा ने दोस्तों जैवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीता है। अब दोस्तों जो भी हमने पढ़ा उसका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आपका लाइक और सब्सक्राइब मेरा भी हौसला बढ़ाता है और मैं आपके लिए बढ़िया से बढ़िया वीडियो लाने की कोशिश करता हूं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।
हरियाणा गतिशील भूजल संसाधन अनुमान रिपोर्ट 2020 के अनुसार राज्य में भूजल विकास स्तर कितने प्रतिशत है? तो 135 प्रतिशत है। नेक्स्ट है, हरियाणा युवा रत्न पुरस्कार 2021 किसे मिला है? तो कल्पना नागपाल को। दोस्तों अगर दोस्तों आपको जनवरी फरवरी 2022 या फिर एक या दो साल की हरियाणा करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल चाहिए तो उसका लिंक नीचे दिया, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर नीचे आपको व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, उस पर मैसेज करके भी आपको हरियाणा करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। नेक्स्ट है, हरियाणा के खिलाड़ी रवि दहिया ने विश्व रैंकिंग सीरीज में कौन सा पदक जीता है? तो गोल्ड मेडल जीता है। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा राज्य की भैंस रेशमा ने कितने किलो दूध देकर देश में सबसे ज्यादा दूध देने का नेशनल रिकॉर्ड बनाया है? तो 33 किलो 800 ग्राम दूध देकर। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के किस खिलाड़ी ने ब्राजील में होने वाले डेफ ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है? तो बलराम काद्यान ने दोस्तों झज्जर जिले से बिलोंग करते हैं।
अब साथ ही साथ haryana gk का रिवीजन या टेस्ट कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, भिवानी में नौजवान भारत सभा की स्थापना किसने की थी? तो राधा कृष्ण वर्मा ने। क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा में शीतला माता का मंदिर किस वास्तुशिल्प पैटर्न पर आधारित है? तो राजस्थानी पर आधारित है। नेक्स्ट है, गुरुग्राम के प्रमुखनगर मार्ग पर स्थित हरियाणा के सुल्तानपुर पक्षी विहार की खोज किसने की थी? तो पीटर जैक्सन ने की थी। नेक्स्ट है, औरंगजेब के शासनकाल के दौरान सोलह में धार्मिक नीति के विरोध में कौन सा विद्रोह हुआ था? तो सतनामी विद्रोह हुआ था। नेक्स्ट है, कांग्रेस के नागपुर में हुए वार्षिक अधिवेशन में हरियाणा प्रांत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो लाला अग्रसेन ने किया था। नेक्स्ट है, सल्तनत काल में हरियाणा का सबसे छोटा इक्ता कौन कहलाता था? तो पलवल को कहा जाता था। नेक्स्ट है, किसी अभिलेख में हरियाणा को उल्लेख करते हुए उसकी राजधानी दिल्ली बताई गई है? तो लाडनू अभिलेख में हरियाणा की राजधानी दिल्ली बताई गई है। नेक्स्ट है, 24 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ को हरियाणा के प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन बने थे? तो राव वीरेंद्र सिंह बने थे। नेक्स्ट है, हरियाणा की जवाहरलाल नेहरू नहर किस नहर से निकाली जाती है? तो भाखड़ा नहर से निकाली जाती है। नेक्स्ट है, मेवात जिले में नूह के निकट मेवात की पहाड़ियों में कौन सी नदी निकलती है? तो इंदौरी नदी निकलती है। अब दोस्तों साथ ही साथ पिछली या पुरानी हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के खिलाड़ियों ने उनतालीसवीं सीनियर नेशनल रोइंग चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो कैसे पदक जीता दोस्तों? पुणे में जीत हुई थी। क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा राज्य को केंद्र सरकार ने कृषि अवसंरचना कोष योजना के तहत कितने करोड़ रुपए की राशि दी है? तो उनतालीस सौ करोड़ रुपए की राशि दोस्तों। और ये हरियाणा को वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस से वर्ष दो हज़ार बत्तीस तैंतीस की अवधि के लिए मिली है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का पहला राजकीय यूनानी कॉलेज एवं अस्पताल स्थापित किया जा रहा वर्तमान में? तो मेवात के अकेड़ा गांव में। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा के किस संस्थान में देसी नस्ल की गिर गाय में क्लोनिंग और साहिवाल नस्ल में इन विट्रो फर्टिलाइजेशन तकनीक पर काम कर रहा है? तो कौन सा संस्थान हो? तो एनडीआरआई दोस्तों करनाल में स्थित है ये। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा सरकार ने जल प्रबंधन के लिए राज्य को कितने जोनों में बांटा है? तो सात जोनों में बांटा दोस्तों। तो उनके नाम जान लेते हैं। अत्यधिक जल संकट, संकट और कम जल संकट के अलावा लाल, गुलाबी, बैंगनी व नीले रंग की कैटेगरी में रखा गया है। नेक्स्ट है, हरियाणा में कहां पर advance centre for infectious disease centre बनाया जाएगा? तो चंडीगढ़ में बनाया जाएगा। नेक्स्ट है, हरियाणा का कौन सा नगर निगम वाटर प्लस बना दोस्तों? अंबाला बना है।
नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले की प्रकृति मलिक ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी में प्रशासक बनी है दोस्तों? तो दोस्तों रोहतक से बिलोंग करती है। नेक्स्ट है, हरियाणा की किस महिला खिलाड़ी को मस्कट में होने वाले महिला एशिया हॉकी कप का कप्तान बनाया गया था? तो श्वेता पुनिया को बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर दस है, हरियाणा सरकार राज्य में कितनी आबादी वाले गांव में कंबल क्लब बनाएगी? तो दस हजार प्लस आबादी वाले गांव में ये क्लब बनाए जाएंगे। अब दोस्तों साथ ही साथ कल वाली हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के खिलाड़ी नीतू घंघास ने सोफिया में हुए तिहत्तरवें स्ट्रेंजा मेमोरियल टूर्नामेंट में कौन सा पदक जीता है? तो गोल्ड मेडल जीता दोस्तों, और ये नीतू भिवानी के धनाना गांव से बिलोंग करती है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस छात्रा को डॉक्टर कल्पना चावला अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो भावना सैनी को दोस्तों हिसार से बिलोंग करती है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस सांसद को भारत सरकार के डाक टिकट सलाहकार समिति का सदस्य नियुक्त किया गया है? तो सांसद दोस्तों सुनीता दुग्गल है और सिरसा से लोकसभा सांसद है। नेक्स्ट है, हरियाणा के खिलाड़ी ध्रुव ने Moscow stars wushu international championship में कौन सा पदक जीता है? तो गोल्ड मेडल जीता दोस्तों, और ये ध्रुव रोहतक से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा विज्ञान रत्न पुरस्कार 2021 किसे मिला है? तो डॉक्टर चेतन प्रकाश कौशिक और डॉक्टर इलोरा सेन को। लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा के भिवानी जिले में अड़तीसवीं राज्य स्तरीय पशुधन प्रदर्शनी का शुभारंभ किसने किया है? तो इसका शुभारंभ किया था ऑप्शन सी राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने, और ये 25 से सत्ताईस फरवरी तक भिवानी में आयोजित हुई थी दोस्तों। और जबकि सैंतीसवीं का आयोजन दोस्तों 2020 में किया गया था करनाल में। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, पैंतीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय क्राफ्ट मेले का नया सहयोगी देश किसे बनाया गया है? आपको कमेंट करना है। और पहले इसका सहयोगी देश कौन था, सहयोगी राज्य कौन है दोस्तों, इसका आयोजन कब से कब तक किया जाएगा, आपको ये सब कमेंट करना है। अगर आपको एक या दो साल की हरियाणा करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल चाहिए तो नीचे लिंक दिया वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.